Hello friends, Pradeep here. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि कुछ सिंपल tricks की मदद से vocab के इंपॉर्टेंट वर्ड्स को कैसे याद रखा जाए। आप इन tricks को एज इट इज़ अपनी कॉपी, डायरी या पॉसिबल हो तो अपने माइंड में ही उतार लीजिएगा। सबसे पहला वर्ड है कैलोस। जब हम इसका प्रोनाउंसिएशन करते हैं तो इसमें केला आता है। केला मीन्स बनाना। Now imagine आप किसी को गिराना चाहते हैं, आपने केला खाया और छिलका उसका सड़क पे फेंक दिया। जिसको आप गिराना चाहते वो आया, उसका पैर छिलके पे पड़ेगा और वो गिर गया। वैसे आप इतने बुरे नहीं हो, we just imagine the situation. यहाँ हमने बैड इंटेंशन के साथ सामने वाले को गिराना चाहा, तो हम केलोस को रिलेट करेंगे केला, और केला से हमारे दिमाग में आएगा कि हम किसी के प्रति बुरी भावना रख रहे हैं। तो केलोस का मतलब किसी के प्रति बुरी भावना रखना। अगला वर्ड है एबेट। इसमें आ और बेट को जब अलग-अलग करके पढ़ा जाए तो रहता है आ बेट। अब एक सिचुएशन इमेजिन कीजिए कि आप अपने फ्रेंड से बोल रहे हो कि आ बेट लगा, उसको आप उकसा रहे हो, क्या करने के लिए? शर्त लगाने के लिए। तो एबेट को हम पढ़ेंगे आ बेट, आ बेट लगा, मतलब किसी को उकसाना। तो एबेट का मतलब किसी को उकसाना। हमारा अगला वर्ड है बेबल। अब बेबल को हम रिलेट कर सकते हैं बेबी से। बेबी मतलब एक छोटा बच्चा, एक छोटा बच्चा जो बहुत रो रहा है, और बहुत रोने को हम विलाप करना बोलते हैं। तो बेबल जैसे ही हमारे सामने आएगा हम उसको रिलेट करेंगे बेबी से। बेबी रो रहा है और बेबल का मतलब विलाप करना, बहुत ज़्यादा रोना। Our next word is abnegation. Abnegation में अगर थोड़ा सा ध्यान से देखा जाए तो शुरू के दो लेटर अब बना रहे, अगले दो लेटर नी बना रहे, मतलब ए और बी मिलके अब और एन और ई मिलके नी। नी को हम नहीं भी कर सकते, तो मतलब अब नी या अब नहीं। इतना सुन के ही हमें लग रहा है कि हम किसी चीज़ को मना कर रहे हैं, अब नहीं। तो एब्निगेशन जैसे ही हमारे सामने आएगा उसमें हम अब और नी को अलग करेंगे और अब नी से हम रिलेट करेंगे मना करने को। तो एब्निगेशन का मतलब मना करना या तिरस्कार करना। Our next word is bamboozle. अब इसका बम्बू अगर अलग कर दिया जाए तो लास्ट में जेड एल ई इतना बचता है। अब जेड एल ए को हम जाल पढ़ सकते हैं और जाल को हम रिलेट करेंगे धोखा। तो बम्बू जाल का मतलब क्या हो जाएगा? धोखा। Our next word is banal. Banal को अगर थोड़ा सा ध्यान से देखा जाए तो इसका क्या मतलब रहता है? बिना नल का। बे नल मतलब बिना नल का। अब एक ऐसा मटका जिसमें नल नहीं है। अब जैसे नल वाला मटका थोड़ा सा महंगा आता है क्योंकि उसमें नल लगा हुआ है, बिना नल का महंगा नहीं आता है क्योंकि वो बहुत ऑर्डिनरी मटका रहता है। तो जैसे ही हमारे सामने बेनल आएगा हमारे दिमाग में क्या आना चाहिए? एक ऐसा मटका जिसमें नल नहीं है। वो मटका कैसा रहेगा? ऑर्डिनरी मटका। तो बेनल मतलब ऑर्डिनरी।
अगला वर्ड है एकोलेट्स। थोड़ा सा डिफिकल्ट वर्ड है, लेकिन अच्छे से एक ट्रिक के साथ इसको भी इजी बनाते हैं। इसका ए डबल सी अलग ले लेते हैं और ओ एल ए डी ई इसे अलग ले लेते हैं। तो ए डबल सी से हम बनाते अच्छी और ओ एल ए डी ई औलाद, मतलब अच्छी औलाद। अब अच्छी औलाद होना हर माँ बाप के लिए सम्मान की बात होती है। तो एकोलेट्स जैसे ही हमारे सामने आएगा, हमारे दिमाग में आना चाहिए अच्छी औलाद, और अच्छी औलाद मतलब सम्मान। तो एकोलेट्स का मतलब सम्मान। अगला जो वर्ड है वो है केविएट। अब केविएट जैसे हमारे सामने आएगा, हम इसका केव अलग कर लेंगे। केव मतलब होती है गुफा। हमें किसी ने चेतावनी दी है कि सामने जो गुफा है उसमें शेर है। तो केविएट जैसे हमारे सामने आएगा, केविएट से हम रिलेट करेंगे केव, केव से हम रिलेट करेंगे शेर, और शेर पता कैसे चला शेर है, किसी ने हमें चेतावनी दी थी। तो केविएट मतलब चेतावनी। अगला वर्ड है चिकनरी। अब चिकनरी को याद करने के लिए हम चिकन अलग कर लेते हैं। नाउ इमेजिन चार दोस्त हैं, चार दोस्त में एक दोस्त पक्का वेजिटेरियन है, मतलब वो एक तक नहीं खाता है, इतना वेजिटेरियन। अब जो बाकी के तीन दोस्त थे उनने क्या कहा कि ये जो सब्जी है ये आलू की सब्जी है, और उसको खिला दी। अब एक्चुअली में वो चिकन की सब्जी थी, वो चिकन था, तो इनने क्या किया उसके साथ डिसऑनेस्टी की, एक धोखा किया। तो चिकनरी जैसे आपके सामने आएगा, आप चिकन अलग करना, आपके सामने चार दोस्तों की कहानी आएगी, चार दोस्तों में तीन दोस्तों ने चौथे के साथ धोखा किया था या डिसऑनेस्टी की थी। तो चिकनरी मतलब dishonesty. Next word is befuddle. अब थोड़ा सा मन की आंखों से देखो तो जो फडल है वो आपको फुद्दू दिखाई देगा। नहीं चौंकिए मत, कुछ याद अगर करना है तो बना सकते, ट्रिक कुछ भी बना सकते। और फुद्दू मतलब होता है क्या है? फुद्दू मतलब कंफ्यूज्ड, एक ऐसा अनाड़ी टाइप का, उसको हम फुद्दू बोलते हैं। तो बी फडल जैसे आपके सामने आएगा, आप बी अलग हटा देना और फडल से आप फुद्दू बना देना। फुद्दू मतलब कंफ्यूज्ड, मतलब ऐसा इंसान थोड़ा सा कंफ्यूज टाइप का इंसान, तो बी फडल मतलब कंफ्यूज्ड। अगला वर्ड है बी हेस्ट। हेस्ट से आप बनाओगे गेस्ट, मतलब आपके घर में गेस्ट आए हुए थे, किस्मत से अब वो जा रहे या जाने वाले हैं, तो क्या बोलेंगे? आज्ञा दीजिए अब हम चलते हैं। तो उनने क्या बोला? आज्ञा दीजिए। तो हेस्ट से आपने बनाया गेस्ट, और गेस्ट ने क्या बोला? आज्ञा दीजिए। तो बी हेस्ट का मतलब हो जाएगा आज्ञा देना। अगला वर्ड थोड़ा सा सिंपल है, बोटल नेक। बोटल का नेक कैसा रहता है? थोड़ा सा सकरा रहता है, तो बोटल नेक का मतलब सकरा। अगला वर्ड है डेफ्ट। डेफ्ट से आप बनाओगे लेफ्ट। अब मुझे साइंस का इतना तो नहीं पता, लेकिन जनरली लोग बोलते हैं कि हमारा लेफ्ट ब्रेन बहुत स्ट्रोंग रहता है, मतलब थोड़ा सा ऐसा जुगाड़ी टाइप का रहता है, स्किलफुल रहता है। तो डेफ्ट से आपने बनाया लेफ्ट, लेफ्ट से आपके दिमाग में आएगा लेफ्ट ब्रेन। अब लेफ्ट ब्रेन कैसा है? थोड़ा सा स्किलफुल है, मतलब कि वो कहीं से भी कुछ जुगाड़ लगा लेगा या कोई भी चीज़ याद अच्छे से रख लेगा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर टाइप का भी हम मान सकते हैं। तो डेफ्ट से आपने बनाया लेफ्ट, लेफ्ट मतलब स्किलफुल, तो डेफ्ट मतलब क्या होगा? स्किलफुल।
Next word is diabolism. Diabolism को अगर थोड़ा सा ध्यान से देखो तो उसमें दिखेगा हमें बॉल। अब बॉल हमारी एक बड़ी सी बॉल है कांच की, जैसे हॉरर मूवीज रहती है तो उसमें एक जादूगरनी रहती है, उसके पास बड़ी सी बॉल रहती है जिसमें देख के वो सब कुछ बता देती है। तो डायबोलिज्म जैसे ही आपके सामने आएगा आपकी नज़र पड़ेगी बॉल पे। बॉल कैसी? एक बड़ी सी बॉल, एक बड़ी सी बॉल मतलब जादू टोना टाइप का। तो डायबोलिज्म मतलब जादू टोना। नेक्स्ट वर्ड इज डेरोगेटरी। अब डेरोगेटरी में हमें गेट दिखेगा और गेट के जस्ट बाद ओ दिखेगा, मतलब गेट आउट टाइप का। अब हमने किसी को बोला गेट आउट तो हमने उसके प्रति अपमानजनक लहजे में बात की है। तो डेरोगेटरी जैसे आपके सामने आएगा आपके सामने क्या आना चाहिए? गेट आउट, वो मतलब अपमानजनक। तो डेरोगेटरी मतलब अपमानजनक। Next word is enfeeble. Feeble मतलब होता है कमजोर और उसके साथ एन लग गया मतलब कमजोर बनाना। तो एनफीबल जैसे आपके सामने आएगा उसका क्या मतलब रहेगा? कमजोर बनाना या कमजोर कर देना। Next word is entail. Entail में आ रहा है टेल। टेल मतलब पूंछ। पूंछ किसकी? बंदर की। अब बंदर की पूंछ उसके लिए बहुत उपयोगी रहती है, जब वो कूद रहा होता है तो उसको बैलेंस बनाने में मदद करती है। तो जैसे आपके सामने एंटेल आएगा तो क्या आना चाहिए? टेल। टेल मतलब पूंछ और पूंछ उपयोगी है, तो एंटेल मतलब उपयोगी। अगला एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है फेलोनी। ये कई बार न्यूज़ में भी आता है, इसका मतलब होता है घोर अपराध। फेलोनी मतलब घोर अपराध। अब जैसे कोई अपराध हुआ है, कोई बड़ा अपराध या, अ, कोई बहुत चर्चा में कोई न्यूज़ है जिसमें कोई अपराध हुआ होगा, किसी का मर्डर हुआ है, तो न्यूज़ में मतलब एक, अ, कॉमन वर्ड है फेलोनी। तो फेलोनी जैसे आपके सामने आएगा आप थोड़ा सा उसको याद रखने की कोशिश कीजिएगा, हम इसकी ट्रिक नहीं बना रहे। फेलोनी मतलब होता है घोर अपराध। नेक्स्ट वर्ड इज जेनेसिस. अब इसमें जीन आ रहा है और जीन से हम सबकी उत्पत्ति हुई है, तो जेनेसिस जैसे आपके सामने आएगा आपके दिमाग में आना चाहिए जीन। जीन मतलब हमारी उत्पत्ति का कारण, तो जेनेसिस मतलब उत्पत्ति। नेक्स्ट वर्ड इज फार्स। अब F A R C E ये है फार्स। अब इसको थोड़ा सा हम, अ, चेंज करते, जो ए है उसको आई बना दो, तो इसको हम पढ़ सकते फिर से, फिर से। मतलब एक बच्चा अपनी मम्मी से पैसे मांग रहा है, बहुत रो रहा है या बहुत, अ, मनाने की कोशिश कर रहा है, मम्मी क्या बोलेगी? फिर से नौटंकी कर रहा है, फिर से नौटंकी कर रहा है। तो फार्स जैसे आपके सामने आएगा उसको कैसे पढ़ोगे? फिर से, फिर से नौटंकी। तो फार्स मतलब नौटंकी। अब आज की इस वीडियो के लास्ट फाइव और कंक्लूसिव वर्ड्स। फजी मतलब होता है अस्पष्ट, मतलब जो क्लियर नहीं है उसको हम बोलते हैं फजी। एंग्यूश मतलब बहुत, अ, दुख वाली सिचुएशन, इसका सिनोनिम है एगोनी, मतलब बहुत जो बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहा है, बहुत किसी पेन से या किसी दुख से बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहा है, उसको हम बोलते हैं एंग्यूश या एगोनी। अगला है फ्लाउट। फ्लाउट मतलब अवज्ञा करना, कोई आज्ञा नहीं मानना। फिर है फ्लेयर। फ्लेयर मतलब होता है स्वभाव। और लास्ट है आपका एपिथेट। एपिथेट मतलब tag. So far we have discussed some of the most important words of vocabulary with some short tricks so as to remember these words.
I hope this video would be helpful for you. Please subscribe for more such videos. Thank you so much.